ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो कन्या यानी कि Virgo के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि यह वीडियो है शुक्र महाराज के राशि परिवर्तन के बारे में। शुक्र यानी कि वीनस 7 july 2023 को अपना राशि परिवर्तन कर रहे हैं और आपके लिए आपके बारहवें स्थान में आकर स्थापित हो जाएंगे। शुक्र क्योंकि एक बहुत ही शुभ ग्रह है, दो ही ग्रह शुभ कहे कहे, कहे गए हैं, बृहस्पति और शुक्र। तो शुक्र जहां पर भी जाते हैं अपनी शुभता लेकर जाते हैं। दूसरा, बारहवां स्थान एक ऐसा स्थान है जहां पर भले ही हर ग्रह थोड़ा बुरा प्रभाव या थोड़ा कमज़ोर हो जाता हो, लेकिन शुक्र एकमात्र ऐसे ग्रह हैं जो बारहवें भाव में अनकंडीशनली अच्छा प्रभाव देते हैं। और शुक्र क्योंकि आपके लग्न के स्वामी यानी कि बुध के मित्र ग्रह भी हैं, इसलिए उनका राशि परिवर्तन हमेशा महत्वपूर्ण हो जाता है। और इसके साथ ही उनकी युति मंगल के साथ भी हो रही है। तो बारहवें स्थान में शुक्र का आना, मंगल के साथ युति होना, अपने प्रियतम स्थान में जाना, आपके जीवन में क्या-क्या सकारात्मक नकारात्मक बदलाव लेकर आ सकता है, इन्हीं सब चीज़ों के बारे में ये वीडियो होगी। एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि शुक्र वैसे तो सात या आठ अगस्त तक यहाँ पे रहेंगे यानी कि सिंह में, लेकिन तेईस तारीख को वक्री हो जाएंगे। तो जब ग्रह वक्री होता है प्रभाव बदलते हैं। तो ये जो राशिफल है केवल इसको सात जुलाई से तेईस जुलाई तक का माने। उसके बाद कोशिश करूंगा कि जब शुक्र वक्री होंगे एक और वीडियो बनाऊं, लेकिन ये राशिफल केवल सात से तेईस तक का मानिएगा। तो शुरुआत करते हैं इस महत्वपूर्ण राशिफल का। देखिए, जैसा मैं कह चुका हूं कि शुक्र बारहवें स्थान में जा रहे हैं और बारहवें घर के शुक्र बहुत शुभ होते हैं। हर शास्त्र सम्मत है कि बारहवें घर का शुक्र व्यक्ति को भोग देता है, व्यक्ति को धन देता है, व्यक्ति को अपार धन देता है, व्यक्ति को हर तरह का सुख, हर तरह की संपन्नता देता है। क्यों? क्योंकि ये बारहवां स्थान भोग का स्थान है। शुक्र भोग के ग्रह है। जो भी आपके शौक होते हैं, जो भी आपके डिज़ायर्स होते हैं, कहीं ना कहीं वो बारहवें स्थान से दिखते हैं। और शुक्र इच्छा पूर्ति का ग्रह है, तो बारहवें घर में जब वो आते हैं तो इच्छाएं पूरी करते हैं और उनका प्रियतम स्थान है। इसीलिए अपने आप में शुभता दिख रही है। आपके कई रुके हुए कार्य बन सकते हैं, आपका रुका हुआ पैसा आ सकता है, आपकी इच्छाएं पूर्ण हो सकती हैं। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है। दूसरा, शुक्र जैसा मैंने शुरू में कहा था आपके लग्न के स्वामी बुध के मित्र ग्रह हैं, तो ये भी एक अच्छी चीज़ दिख रही है। इसके साथ ही शुक्र आपके भाग्य स्थान के स्वामी हैं। भाग्य स्थान के स्वामी का बारहवें घर में जाना यानी कि जो लोग विदेश जाना चाहते थे उनके लिए बहुत अच्छा समय है। विदेश में जो लोग ऑलरेडी हैं उनके लिए बहुत अच्छा समय है। और इसके साथ ही शुक्र धनस्थान के भी स्वामी हैं। धनस्थान के स्वामी भी बारहवें घर में है। बारहवां घर क्या हुआ? फॉरेन का हुआ।
तो जो लोग विदेश में ऑलरेडी काम करते हैं या इंडिया में रहकर भी किसी बड़ी एमएनसी में काम करते हैं, किसी एमएनसी में काम करते हैं, उनके लिए समय बहुत अच्छा रहेगा। आपका पैसा बढ़ सकता है, आपको प्रमोशन मिल सकती है और इसके साथ ही अगर आप ट्रांसफ़र ढूंढ रहे थे उसके लिए भी समय सबसे अच्छा है, क्योंकि बारहवां स्थान कहीं ना कहीं एक अंत भी दिखाता है, ट्रांसफ़र भी दिखाता है। तो यदि आप अपनी इच्छा से चाह रहे थे कि ट्रांसफ़र हो जाए तो उसके लिए भी समय बहुत अच्छा है। तो ये एक अच्छी चीज़ दिख रही है। और दूसरा, यहाँ पे शुक्र की युति भी है और मंगल से है। मंगल और शुक्र की युति मैं कई बार बता चुका हूँ, धनकारक होती है। मंगल क्या है? मंगल आपके लिए अष्टम के स्वामी है, तो क्या बना रहे हैं वो? विपरीत राजयोग। और उसके साथ ही मंगल तीसरे घर के स्वामी है, यानी कि अपने एफर्ट से, क्योंकि विपरीत राजयोग का साथ मिल गया भाग्य स्थान के स्वामी शुक्र को, अपने एफर्ट से आप कई रुके हुए कार्य पूर्ण कर सकते हैं। ये समय को हाथ से जाने मत दीजिएगा, अपने एफर्ट्स को दुगना कर दीजिएगा, क्योंकि अधिकतम एफर्ट्स, अधिकतम आपके जो प्रयास हैं उसमें आपको सफलता मिलेगी। और क्योंकि मंगल तीसरे भाव के स्वामी हैं, यदि आप विदेश यात्रा करना चाहते थे उसके लिए भी समय बहुत अच्छा है। हो सकता है कुछ लोग ने ऑलरेडी प्लानिंग कर ली हो या आने वाले एक महीने में विदेश यात्रा का उनका योग बन ही रहा है, तो ये भी एक बहुत अच्छी चीज़ है। और क्योंकि विपरीत राजयोग शुक्र के साथ है, कुछ रुका हुआ अटका हुआ आपका पैसा था वो भी इस टाइम पर वापस आ सकता है, तो ये भी आपके लिए बहुत अच्छी चीज़ दिख रही है। क्योंकि शुक्र मंगल की युति और शुक्र का जो बारहवें स्थान में आना वो कई चीज़ों और चीज़ों पर प्रभाव डालता है, तो उसकी भी बात कर लेते हैं। क्योंकि ये जो शुक्र का बारहवें घर में आना, ये सप्तम से छठे घर में, यानी कि बिजनेस में जो रुकावटें आ रही थी वो दूर होंगी और बिजनेस में आप अपने दुश्मनों पर हावी रहेंगे। कार्यक्षेत्र से तीसरे भाव में ये हो रहा है, यानी कि यहाँ से भी स्पष्ट है कि आपके एफर्ट्स को अब कुछ ना कुछ अच्छा रिजल्ट मिलेगा। हो सकता है कुछ काम आपके कार्यक्षेत्र में अटक रहे हों, आपसे ही कुछ गलतियां हो रही हों, उन सब चीज़ों में आपको कुछ ना कुछ अच्छा देखने को मिलेगा। और क्योंकि ये स्थान चौथे भाव से नवम है, यानी कि आपके घर में भी कुछ ना कुछ खुशियाँ आएंगी, क्योंकि शुक्र खुद खुशियों के कारक हैं और चौथे भाव से नवम में है, यानी कि घर का भाग्य बढ़ेगा। तो ये सारी अच्छी चीज़ें आपको अवश्य देखने को मिलेंगी। क्योंकि शुक्र और मंगल पंचम से अष्टम में है, यानी कि स्टूडेंट्स को भी स्थिरता प्राप्त होगी और जो स्टूडेंट्स विदेश जाने के इच्छुक थे उनके लिए भी समय बहुत अच्छा है। तो अधिकतम आपको अच्छे ही रिजल्ट दे रहे हैं। एक और महत्वपूर्ण चीज़ है, नवम से चौथे में है और मंगल प्रॉपर्टी के कारक हैं और अष्टम भाव के स्वामी हैं। आपके पिताजी का कुछ प्रॉपर्टी का कार्य अटक रहा था वो पूर्ण हो सकता है और आपको भी एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी आदि से लाभ प्राप्त हो सकता है। तो बहुत अच्छे रिजल्ट आपको मिल रहे हैं। कार्य क्षेत्र में आगे बढ़ने का अवसर अवश्य प्राप्त होगा। थोड़ा सा अपने कम्युनिकेशन पर ध्यान दीजिएगा, कम्युनिकेशन में गलतियां हो सकती हैं आपसे। अब कुछ नेगेटिव बातों की बात कर लेते हैं। हाँ देखिए, शुक्र मंगल की युति बारहवें घर में खर्चा बहुत बढ़ जाएगा, अचानक से खर्चा आपका बढ़ जाएगा, आपको समझ ही नहीं आएगा पैसा कहाँ जा रहा है, आ तो रहा है, जा कहाँ रहा है। तो एक कॉन्शियस एफर्ट लगाइएगा कि खर्चा कंट्रोल करना है। दूसरा, बारहवां घर क्या है?
एक तरह से रोग का दूसरा स्थान है। यहाँ के रोग दवाइयाँ देते हैं, यानी कि कुछ ऐसी बीमारी लग जाती है जिससे दवाई खानी पड़ती है। हो सकता है अचानक से हॉस्पिटल का चक्कर लग जाए, तो अपनी सेहत का आपको सबसे ज़्यादा ध्यान देना है। इसके साथ ही आ, कोई लीगल कार्य आपका थोड़ा बहुत समय के लिए अटक सकता है, क्योंकि शुक्र भले ही बारहवें घर में बहुत अच्छे रिजल्ट दे, जब लीगल बातों की बात, लीगल कार्यों की बात करते हैं तो वहाँ पे बुध अच्छा रिजल्ट देते हैं और शुक्र बारहवें में कभी-कभी लीगल कार्यों को अटका देते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि आपके विरुद्ध जाएंगी चीज़ें, लेकिन कुछ कार्य कुछ समय के लिए अटक सकती हैं, क्योंकि मंगल है साथ में तो ज़्यादा डिले नहीं होगा, लेकिन हाँ कुछ आपका लीगल कार्य चल रहा था उसमें थोड़ा डिले अवश्य आ सकता है। इसके साथ ही अचानक से कोई बड़ा बदलाव मत लाइएगा अपने जीवन में। अचानक से कुछ नया आपने स्टार्ट करने के बारे में सोचा, अचानक से कोई बड़ा बदलाव लाने के बारे में सोचा, तो वो कार्य भी आपका अटक सकता है। सेहत की जहाँ तक बात है, हार्मोनल प्रॉब्लम, आंखों की प्रॉब्लम, दांतों की प्रॉब्लम, ब्लड डिसऑर्डर्स और जिनको किडनी की कोई प्रॉब्लम है उनकी दिक्कत परेशानी बढ़ सकती है। उपाय के स्वरूप में किसी भी देवी मंदिर में जाकर आपको एक नारियल अर्पण करना है, सफ़ेद फूल अर्पण करने हैं माता के चरणों में और दुर्गा चालीसा का एक बार पाठ करना है। आशा करता हूँ कि वीडियो आपके काम आएगी। चैनल पर यदि नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः।